Hello students, आज का टॉपिक है चेक पॉइंट और चेक पॉइंट का कुश्चिन नमबर 4 कुश्चिन है, फोर्स का पार्ट ए है, A x square प्रस 8x प्रस 16 तो चिल्डन इसको हम इस आइडेंट्टी से सॉल्व करें कि इसी ट्राइब का कुश्चिन है चिल्डन इहाँ पर आप देखिए, जो x square है, इसको हम लिख सकते हैं इसको x का whole square और इसको लिख सकते हैं 16 को 4 का square तो यहाँ पर जब आपको a square और b square, square वाले दोनों मिल गए हैं तो b च्वाला टर्म देखते हैं क्या हो गया, हमारा a हो गया x और b हो गया 4 तो 2 a, b से इसको लिखेंगे 2 into a का मतलब x यहाँ से ले लेंगे, b का मतलब 4 यहाँ से ले लेंगे अब इसको आप verify भी कर सकते हैं 2, 4 जा, a, x, c के बराबर आ रहा है इसको हमारा correct है, अब a square प्लस b square, यहाँ पर a square मिला, यहाँ पर b square मिला और यहाँ पर 2 a, b मिला, it means हो गया a प्लस b का whole square इस तरीके से हमारा question number first का solution हो गया, अब आगे बढ़ते हैं चिल्डन question number से उसी का part c देखते हैं, part c को देखिए, इसमें भी बिल्कुल उसी तरीके से जैसे 4a square है, तो 4a square को पहले हम whole square में, that is u में right, 2a whole square उसके बाद हम 9b square को देखेंगे, 9b square को आप देख सकते हैं, 3b का whole square, अब आपकी a की value 2a हो गई, और b की value 3b हो गई, यहाँ से, अब दोनों चीजे a और b मिल गई, तो बीच में लिखते क्या है, 2 into a, a मतलब 2a, into b, b मतलब 3b, अब देखिए, 2, 2 जा 4, 3 जा 12, अब देखि अब इसको a और b मालूम है, a हमारा 2a है, और b हमारा 3b है, तो क्या बन जाएगा, 2a plus 3b का whole square, तो इस तरीके से आप इसको भी solve कर सकते हो, अब आगे बढ़ते हैं, आगे children देखिए, इसी चेक पॉंट का question number 4 का part f, part f में क्या है, देखिए इसमें अब तीन टर्म नहीं है, a square plus b square plus 2a b नहीं ले सकता है, ना तो a square plus b square minus 2a b लगता है, 2a b लगेगा, अब देखिए, यहाँ पर क्या है, 4x square minus 64, अब सबसे पहले देखिए, इसमें कुछ common है, that is 4 common है, 4 common लेंगे तो हो जागा, x square minus 16, अब यहाँ पर देखिए, यह वाली identity लग जाएगी, a square minus b square equal to a plus b into a minus b, तो यह 4 अपनी जगा पर रहेगा, यह x square लिख दिया, और 16 को 4 का square लिख दिया, minus है ही, यहाँ पर a square minus b square इस identity का यूज करेंगे, तो 4 अपने प्लेस पर रहेगा, यह हो जाएगा, x plus 4 into x minus 4, और यह इसका final answer हो जाएगा, तो I think students आप इसको समझ गए होगे, यह identity लिख पाइट जी की तरफ चलते हैं, इसमें देखिए क्या है, पाइट जी में है, कि x to the power 4 minus y to the power 4, और identity हम जानते हैं, a square minus b square is equal to a minus b into a plus b, यह आपकी identity हो गई, अब इसमें आप minus पहले भी लिख सकते हो, या बाद भी लिख सकते हो, दोनों चीजें को दिक्कत हैं, यहाँ आपक कर रहा हूं, चाहिए a plus b into a minus b लिखो, या a minus b into a plus b, कोई फर्क ने पड़ता है, तो देखिए students, x square को हमने क्या लिख लिए, x power 4 को लिख लिए, x square का whole square, y power 4 को लिखा y square का whole square, अब यहाँ a square minus b square अपलाई करेंगे, तो a square minus b square, a square plus b square, देखिए यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा, x square minus y square, और यहाँ जाएगा, x square plus y square, जो bracket में है, हमारा a है, और y square हमारा b है, अब यहाँ पर देखिए, यहाँ तो हम formula, a square plus b square का कोई formula नहीन होता, लेकिन a square minus b square का होता है, तो यहाँ पर दुबारा से identity लिख जाएगी, x minus y into x plus y, और यह अलिए उस इसी तरीके से रहेगा, तो finally answer मार आ जाएगा, x-y into x plus y into x square plus y square, आप दिए हमारा final result हो जाएगा, ओके students, इस तरीके सा भी आज का assignment complete किजिएगा, ओके, thank you.